गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज पढ़ना है सेवन्थ क्लास में हिंदी में है महाश्वेता देवी। तो महाश्वेता देवी के बारे में आप कितना जानते हैं, इसकी कहानी को पढ़ेंगे, इनके जीवनी को तो हम लोग जानेंगे। आज पढ़ना है ये प्रस्तुत पाठ में लेखक ने महान महिला साहित्यकार महाश्वेता देवी के जीवन के अनछुए पहलू का वर्णन किया है। एक बहुत ही महान महिला साहित्यकार है, जिसका नाम है महाश्वेता देवी। इनके जीवन के बारे में बहुत ही सुंदर ढंग से वर्णन किया गया है। महाश्वेता देवी बंगला भाषा के साथ साथ हिंदी की भी प्रसिद्ध लेखिका रही है। ये जो है महादे, महाश्वेता देवी, ये बंगला के तो साहित्यकार थी और ये साथ में हिंदी में भी प्रसिद्ध लेखिका रही है। बंगला लेखक भी है और हिंदी में भी इनको, इनकी पकड़ थी। तो इन्होंने क्या-क्या योगदान दिया है साहित्य के क्षेत्र में, इसको आज इनकी जीवनी को पढ़ेंगे तो हम लोग अच्छी तरह से जानेंगे, समझेंगे। तो आइए इसके बारे में हम लोग एक बार ध्यान देते हैं किताब की ओर और इनके बारे में पढ़ते हैं। यह एक ऐसी महिला की कहानी है, ये एक ऐसी महिला का कहानी है जिसने अपनी प्रतिभा और लगन से न केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया में मान सम्मान पाया। इस विख्यात महिला का नाम है महाश्वेता देवी। ये एक ऐसी महिला का वर्णन है साहित्य के क्षेत्र में जो ये भारत में नहीं, पूरे वर्ल्ड में, पूरे दुनिया में, पूरे विश्व में इन्होंने अपना नाम कमाया। लोगों ने इनको जाना और इनको मान सम्मान प्रतिष्ठा भी प्राप्त हुआ। तो ऐसी महिला है महाश्वेता देवी।
बीपीएससी फॉर्म भरले रही?
महाश्वेता एक महालेखिका और समाज सेविका भी थी।
कहाँ बा? हमारा औरंगाबाद में।
तो ये आपको एक लेखिका तो थी ही और ये समाज सेवा में भी कार्यरत थी।
हमारा औरंगाबाद में।
लोगों की सेवा करना इनका धर्म था। समाज में ऐसे बहुत से असहाय लोग हैं जिसकी ये सेवा करती थी। लेखिका के साथ साथ ये सेविका थी, समाज सेविका भी थी। इनकी ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि एक साथ दो दो कार्य करना, लेखिका का भी काम करना और समाज में सेवा लोगों का करना।
क्या बात है।
तो उनका सारा जीवन गरीबों, दलितों, आदिवासियों की सेवा में बीता। देखिए, बहुत ध्यान सुनिए, ये जो थी एक लेखिका तो थी और ऐसे ऐसे लोगों की इन्होंने सेवा की जो इनके लिए सराहनीय है।
उनका जीवन जो है गरीबों, दलित, जो दबे हुए लोग थे, उनकी सेवा करना इनका धर्म था। उनका लेखन भी इसी समाज सेवा का एक हिस्सा है। वह लेख जो लिखी है, इससे ही ये जो समाज में जो दबे हुए लोग थे, जो गरीब लोग थे, उससे के लेकर ही इन्होंने लेख लिखा है। जब ये समाज में घूमेगी, समाज में देखेगी, तब ना उसके बारे में कोई लेख लिखेगा, जानेगा, उसके बारे में अंदर तक जाएगा, उसके दिल में समाएगा, तब ना उसके बारे में सामने उभर कर आएगा कि गरीबों की क्या कमी है, गरीबों में क्या उसके अंदर दर्द है। उसके दर्द को जब तक आप नहीं समझेंगे, आप कैसे उसके बारे में लिखेंगे कहानी। तो ये उन लोगों से मिलती थी, ऐसे लोगों से, तब उनको समझी, तब उनको जाकर उन्होंने बहुत सारे लेख लिखे। लेखन के द्वारा भी उन्होंने शोषित पीड़ितों जनों के अभाव और दुखों को सबके सामने प्रस्तुत किया। वृद्धावस्था में भी वे सोलह से सत्तर, सत्रह, सोलह से सत्रह घंटे कार्य करती थी। देखिए इनकी कितनी खासियत थी कि ये जब बूढ़ी हो गई उसके बाद भी सोलह सत्रह घंटा कार्य करना किसी के लिए बहुत बड़ी बात है। यहाँ तो यंग आदमी जब होते हैं तो चौदह घंटा कार्य करने पर थक जाते हैं। ये उस वृद्धावस्था में आने के बाद भी ये सोलह सत्रह घंटा कार्य करती थी। और ये वैसे शोषित पीड़ितों जो लोग थे, जो दुखों से डूबे हुए थे, उनको बारे में इनका, उन्हीं को उनके बारे में देखना था, उनके दर्द को समझना था और अपने किताब में लिखना था। जब उनके दर्द को आप समझिएगा तब आपको किताब में उसके बारे में लिखिएगा, तब लोग जानेंगे। महाश्वेता एक सभ्य सुसंस्कृति एवं समृद्ध परिवार में 14 जनवरी 1926 को ढाका, जो बांग्लादेश में है, में पैदा हुई थी। इनका जन्म जो है एक खूब ही सब परिवार जो संस्कृति से सजा हुआ था और धन संपन्न से भी पूरा था, वैसे परिवार में इनका जन्म हुआ था। बांग्लादेश जो है अभी ढाका राजधानी है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था और 14 जनवरी 1926 को। घर का वातावरण बालिका महाश्वेता के विकास में बड़ा सहायक बना। इनका घर का वातावरण जो था, घर के लोग पढ़े लिखे थे, सब थे, शिष्टाचारित थे, तो उनका पालन पालन पोषण जो है सही परिवार में हुआ, जिसके चलते वो भी चरित्रवान थी और धीरे धीरे इनका भी विकास हुआ और इनके अंदर जो भी अच्छाई थे, जो चरित्र के गुण थे, चरित्रवान गुण सब इनके अंदर परिवार से उनको मिलता गया, क्योंकि परिवार का वातावरण इनका स्वच्छ, सब और संस्कृति वाला था।
उनके पिता मनीष चंद्र घटक प्रसिद्ध कवि और लेखक थे। इनके पिता जो थे मनीष चंद्र घटक जो थे वो एक प्रसिद्ध कवि और लेखक थे। इनके पिता भी जो थे कवि और लेखक दोनों थे। कविता भी लिखते थे और लेख भी, कहानी भी लिखा करते थे। उनकी माता धारती देवी भी एक लेखिका थी। माता पिता दोनों लेखक, स्वाभाविक के बच्चे भी उसी ओर जाएंगे, उसी ओर झुकाव होगा उनका। वे अन्य भाषाओं में बंगला में अनुवाद भी करती थी। समाज सेवा करने का भी उन्हें शौक था। तो वो बंगला भाषा में जो भी लिखा करती थी, और साथ में समाज सेवा भी इनका अपना एक कर्तव्य था कि हम समाज सेवा भी करेंगे, लोगों की सेवा करेंगे। महाश्वेता को अपने माता पिता से ये गुण विरासत में मिले थे। महाश्वेता देवी को ये जो गुण मिला उनके माता पिता से मिला, क्योंकि माता पिता लेखक भी थे और समाज सेवी भी। वो गुण इनको विरासत में मिला, अपने माता पिता से मिला। स्वाभाविक है, आप बात समझ सकेंगे, माता पिता का लेखक है, लेखिका है, लेखक है और समाज सेवा करते हैं तो बच्चे भी सीखकर वही काम करेंगे, जिसका यही रिजल्ट यही हुआ कि महाश्वेता देवी भी एक समाजसेवी और लेखिका बनी। महाश्वेता देवी के परिवार में अनेक प्रतिभाशाली और प्रख्यात व्यक्ति हुए। इनके परिवार में एक से एक होनहार और प्रसिद्ध ऐसे व्यक्ति हुए। उनके चाचा ऋत्विक घटक प्रसिद्ध फिल्मकार थे। अब इनके चाचा जो थे फिल्मकार थे, फिल्म बनाया करते थे। महाश्वेता देवी के एक मामा सलील चौधरी अंग्रेजों की प्रसिद्ध पत्रिका इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली के संपादक और संस्थापक और संपादक थे। इनका पूरा परिवार जो था इसी में डूबा हुआ था, लेख में और कोई किताब लिखने में, पत्रिका में, पूरे फैमिली इनकी इसी से जुड़ी हुई थी। तो उनके दूसरे मामा शंख चौधरी बहुत बड़े मूर्तिकार थे। अब इनके मामा, एक मामा तो इनके आपको ये इकोनॉमिक्स, ये अंग्रेजी में पत्रिका आती है इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिकल वीकली, उसके संपादक थे और संस्थापक भी थे। और दूसरे मामा जो थे मूर्तिकार, मूर्ति बनाने वाले, ये पूरा परिवार जो था एक कलाकार था। ये ये लोग किसी न किसी काम में निपुण था और डूबा हुआ था। ऐसा फैमिली जो है बहुत कम होता है। तो ऐसे फैमिली में बच्चे जब जन्म लेते हैं तो उनको एक अच्छा संस्कार मिलता है और वह अच्छा कुछ समाज में करते हैं। संस्कार, संस्कारी परिवार इसी को कहते हैं जिसमें सब कोई पढ़े लिखे प्रतिष्ठित हो तो उसका प्रभाव अच्छा पड़ता है और समाज पर भी अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो उनमें कला और साहित्य के प्रति लगाव की भावना विकसित हुई।
महादेवी, महाश्वेता देवी की प्रारंभिक शिक्षा ढाका और कोलकाता में हुई। इसकी शुरुआत की जो शिक्षा हुई महाश्वेता देवी की, ढाका और कलकत्ता में। शांति निकेतन से इन्होंने अंग्रेजी साहित्य में बीए ऑनर्स की परीक्षा उत्तीर्ण की। ये अंग्रेजी में बीए ऑनर्स की परीक्षा उत्तीर्ण की। शांति निकेतन एक जो है बंगाल में बहुत ही अच्छा कॉलेज है, वहीं से इन्होंने बीए की परीक्षा पास की और कोलकाता विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य में एमए की उपाधि प्राप्त की। बीए करने के बाद उसके बाद इन्होंने मास्टर ऑफ आर्ट बने, यानी कि अंग्रेजी में इन्होंने एमए किया। चालीस के दशक में महादेव महाश्वेता देवी का बंगाल के प्रसिद्ध नाटककार बीजन भट्टाचार्य से विवाह हुआ। इनका शादी कब हुआ, किससे? तो एक बहुत प्रसिद्ध ये बीजन ये, ये थे बीजन भट्टाचार्य, जो नाटककार थे, नाटक लिखते थे, तो उनसे इनकी शादी हो गई। अब बीजन भट्टाचार्य कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे। उन्होंने अपना जीवन किसानों मजदूरों की सेवा में समर्पित कर दिया। ये जो थे, इनके हस्बैंड जो थे बीजन भट्टाचार्य, ये कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे और इन ये क्या करते, किसानों और मजदूर जो थे उनके भलाई के लिए जो भी इनसे बनता था वो काम करते थे। उनके सुख सुविधा के लिए ये पूरे तरह से उसमें समर्पित थे। वे एप्टा के संपादक सदस्य थे। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बंगाल में एक भीषण अकाल पड़ा, उसमें लाखों लोगों ने जाने गई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो बंगाल में भयानक अकाल पड़ा था, ये आप लोग जानते भी होंगे, चाहे पढ़िएगा तो जानिएगा कितने लोग मर गए थे। एप्टा ने अकाल पीड़ितों की सहायता के लिए बहुत अधिक कार्य किया था। एप्टा जो था एक संस्थान है जो उसमें अकाल पीड़ित में लोग जो मरे थे उसको इन लोगों ने काफ़ी मदद किया था। महाश्वेता देवी ने इस कार्य में भी अपने पति का हाथ बटाया। जो उनके पति जो थे कम्युनिस्ट विचार के थे, वो किसानों मजदूरों का सेवा करना उनका धर्म था। जब वहाँ पर अकाल पड़ा, जब वो सेवा दे रहे थे तो साथ में उनकी पत्नी जो थी महाश्वेता देवी भी उन्होंने साथ दिया लोगों की मदद करने में अकाल में। महाश्वेता देवी ने इस कार्य में भी अपने पति का हाथ बटाया। उनकी एक ही संतान थी, नवारुण भट्टाचार्य। उसके जो महाश्वेता देवी का एक ही संतान था, इसका नाम था नवारुण भट्टाचार्य। नवारुण भी अपने माता पिता के पद चिन्हों पर चल रहे हैं। वे बंगाल भाषा के एक के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। उन्होंने प्यार उपन्यास में लिखे हैं।
उन्होंने उपन्यास में लिखे हैं, विवाह के बाद महाश्वेता देवी को बड़ी धार्मिक तंगी सामना करना पड़ा। ए, विवाह के बाद महाश्वेता देवी को बड़ी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ा। उनको शादी के बाद क्या हुआ, उन्हें इकोनॉमिकल क्राइसिस हो गया, पैसे की कमी हो गई, तंगी हो गई। भीचन भट्टाचार्य को कोई आमदनी नहीं थी और महाश्वेता देवी के पास भी आय का कोई साधन नहीं था। अब उसके पास भी कोई आमदनी नहीं, इनके पास भी नहीं, तो क्या होगा, घर में पैसे की कमी होगी तो परेशानियां बढ़ेंगी। तो हर घर का ये ऐसा ऐसा आता है, इसे घबराना नहीं चाहिए लोगों को। नौकरियां उन दिनों आसानी से नहीं मिलती थी। अपने परिवार से मदद मांगने में स्वाभिमान आड़े आ, आता था। कोई काम ना मिला तो महाश्वेता घर घर जाकर अगरबत्तियाँ बेचने का काम करने लगी। कुछ दिनों बाद उन्हें एक सरकारी दफ्तर में क्लर्क की नौकरी मिली। जब उनको परेशानी हुई घर को चलाने के लिए, डोर टू डोर उनको अगरबत्तियाँ बेचनी पड़ी। तो काफ़ी संघर्ष की उन्होंने। उसके बाद लास्ट में एक दफ्तर में उन्हें क्लर्क की नौकरी मिल गई, वहाँ पर उन्होंने करना शुरू किया। अब उसके बाद इनकी कहानी को हम लोग आज आधा पढ़े हैं और आधा जो है कल पढ़ेंगे, शेष भाग को कल पढ़ा जाएगा। तो आप लोग एक बार सेवन्थ क्लास के बच्चे ट्वेंटी थ्री लेसन में एक बार ज़रूर इसको पढ़ लीजिएगा फिर से अपने से। तो आधा को हम शेष भाग को कल पढ़ाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। कहाँ पर अच्छा सौ क्या कहते रहे कल सिक्स का पढ़ा है ना, सेवन का पढ़ाया जाए, एट का ऑनलाइन क्लास।